नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। आपके साथ मैं हूँ अभिलाषा पाठक। आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। कोरोना वायरस संक्रमण का फैलाव रोकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर कल सुबह सात से रात नौ बजे तक देश में लगेगा जनता कर्फ्यू। आज आधी रात से कल रात 10 बजे तक रद्द हैं सभी रेलगाड़ियाँ। कल नहीं चलेगी दिल्ली मेट्रो, विमान सेवाएँ भी रहेंगी बाधित। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए जनता कर्फ्यू को सफल बनाने हर नागरिक का कर्तव्य। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू की राजनीतिक दलों, सिविल सोसाइटी संस्थान और लोगों से सरकार के प्रयासों में सहयोग की अपील। कहा, असाधारण स्थिति से निपटने के लिए असाधारण उपाय किया जाना जरूरी। देश भर में अब 111 सरकारी प्रयोगशालाओं में होगा कोरोना वायरस का टेस्ट। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने वायरस को फैलने से रोकने के लिए जारी किए नए दिशा निर्देश। कोरोना वायरस से संक्रमित रोगियों के संपर्क में आए लोगों की पांचवें से चौदहवें दिन के बीच होगी जांच। कोरोना वायरस के बढ़ते असर के मद्देनजर ब्रिटेन में lockdown. British PM Boris Johnson ने की स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा। दुनिया भर में कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा 11,000 के पार। और देश को इलेक्ट्रॉनिक, फार्मा और मेडिकल डिवाइस का प्रोडक्शन हब बनाने के लिए कंपनियों को प्रोत्साहन देगी सरकार। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में नौ अहम फैसलों को मंजूरी। आने वाले सालों में 20 लाख करोड़ रुपए खर्च करने की योजना। और अब खबरें देखते हैं विस्तार से। सबसे पहले बात कोरोना वायरस की। कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए हमें, आपको, हर किसी को एहतियाती कदम उठाने की ज़रूरत है। इस वायरस को फैलने से रोकने के लिए रविवार सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक देश में जनता कर्फ्यू लागू रहेगा। ये कदम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर उठाया जा रहा है।
इस जनता कर्फ्यू में शामिल होकर दिशा निर्देशों का पालन करके हम सभी कोरोना वायरस को फैलने से रोक सकते हैं, यानी हम खुद का ख्याल रखते हुए दूसरों का भी ख्याल रख सकते हैं। बस जरूरत है तो सावधानी बरतने की, सतर्क रहने की। 19 March को राष्ट्र के नाम संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों से सुरक्षित सामाजिक दूरी बनाने की अपील की थी। इससे कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सकता है।
जनता कर्फ्यू यानी जनता के लिए, जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू। इस जनता कर्फ्यू के दरमियान कोई भी नागरिक घरों से बाहर न निकले, न सड़क पे जाए, न मोहल्ले में या सोसाइटी में इकट्ठे हो, अपने घरों में ही रहे। 22 March को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम, देश हित में कर्तव्य पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा।
कोरोना वायरस से निपटने में सहयोग देने वालों के प्रति प्रधानमंत्री ने रविवार को शाम पाँच बजे पाँच मिनट के लिए करतल ध्वनि से आभार व्यक्त करने की अपील भी की थी।
जनता कर्फ्यू के दिन शाम को ठीक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खिड़कियों के सामने खड़े होकर पांच मिनट तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें। और आभार कैसे व्यक्त करेंगे? ताली बजा करके, थाली बजा करके, घंटी बजा करके हम उनके प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करें, उनका हौसला बढ़ाएं, उनको सैल्यूट करें। पूरे देश के स्थानीय प्रशासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 March को 5 बजे सायरन की आवाज से इसकी सूचना लोगों तक पहुंचाएं।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए लोगों से रविवार को घर पर ही रहने के लिए आह्वान किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जनता कर्फ्यू के आह्वान की सराहना करते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि इसका मकसद अपना ख्याल रखने के साथ दूसरों का ख्याल रखना भी है। कोरोना के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए हर नागरिक का कर्तव्य है कि रविवार को सभी घर पर ही रहें और दूसरे लोगों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करें।
उपराष्ट्रपति ने आह्वान किया कि कोरोना वायरस से लड़ने के लिए सभी राजनीतिक दल, सिविल सोसाइटी संस्थान और लोग साथ आएं। एम वेंकैया नायडू ने कहा कि विश्व स्वास्थ्य संस्थान और चिकित्सकों के मुताबिक सोशल डिस्टेंसिंग के जरिए ही भारत कोरोना वायरस के फैलाव को रोक सकता है। उन्होंने कहा कि एक महामारी के रूप में कोरोना वायरस का प्रकोप दुनिया भर के लिए, सभी देशों के लिए एक चुनौती है। ये असाधारण स्थिति असाधारण उपायों की मांग करती है, जिस पर भारत सरकार की कोशिशें विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी सराही हैं। अगले कुछ सप्ताह हमारे देश में वायरस को दूसरे चरण से आगे नहीं जाने देने के लिए बेहद महत्वपूर्ण होंगे। सभी नागरिक स्वच्छता और सामाजिक दूरदर्शिता के माध्यम से आवश्यक सावधानियों को अपनाने, शिक्षित करने और जागरूकता फैलाने का काम करें। डॉक्टर और पैरामेडिकल कर्मी कोरोना वायरस की चुनौती का सामना करने में अतुलनीय सेवा प्रदान कर रहे हैं। ये हमारा कर्तव्य है कि परीक्षण के समय में उनके उत्साही प्रयासों को स्वीकार करें और रविवार को ताली बजाकर उनका तहे दिल से स्वागत करते हुए उनकी सराहना करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक जनता कर्फ्यू का ऐलान किया है। इस दौरान लोगों को अपने घरों से नहीं निकलने की अपील की गई है। इसे लेकर कई राज्यों के नेताओं और सांसदों ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और जनता कर्फ्यू का समर्थन किया है।
प्रदेश के अंदर कल सभी मेट्रो सेवाएँ बंद रहेंगी। प्रातःकाल दस छह बजे से लेकर रात्रि दस बजे तक पूरी तरह बंद रहेंगी। उत्तर प्रदेश सड़क परिवहन की बसेज भी पूरी तरह प्रातः छह बजे से रात्रि दस बजे तक बंद रहेंगी। सिटी बस सेवा भी पूरी तरह कल बंद रहेंगी। इन चीज़ों को हम देखें जो जिससे हर हाल में हम कोरोना वायरस के संक्रमण को रोक सकें।
22 March को सवेरे सात बजे से लेके रात को नौ बजे तक जनता कर्फ्यू लगाने का फैसला किया है। जनता स्वतः स्फूर्त इस दौरान अपने घरों में रहे। ये आवश्यक है कि हम इस जन कर्फ्यू के कार्यक्रम को सफल बनाएँ।
इससे बड़ा कोई काम नहीं हो सकता है और जनता कर्फ्यू लागू होगा, जनता अपने आप आएगी। और जितने मेरे पास फोन आ रहे हैं, हमारे क्षेत्र से जितने फोन आ रहे हैं, जो हमसे बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि वो खुद से जो है सेल्फ कर्फ्यू में जाने वाले हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जनता कर्फ्यू को व्यापक समर्थन मिल रहा है। कई बड़ी हस्तियों ने ट्वीट कर प्रधानमंत्री के इस प्रयास की सराहना की है। प्रधानमंत्री ने इसके लिए इन हस्तियों को धन्यवाद दिया है। विभिन्न नेताओं ने पार्टी लाइन से हटकर इसे द्विपक्षीय समर्थन करार दिया। जनता कर्फ्यू के आह्वान का समर्थन करते हुए नेताओं ने इस प्रयास को प्रशंसनीय बताया है। प्रधानमंत्री ने तेलुगु देशम पार्टी के प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू के ट्वीट्स का भी हवाला दिया, जिन्होंने कहा कि राष्ट्र के लिए ये परीक्षा की घड़ी है और हर व्यक्ति को इस खतरे से लड़ना चाहिए और सामाजिक मेलजोल से दूर रहना चाहिए। प्रधानमंत्री ने जनता कर्फ्यू को समर्थन देने के लिए दिल्ली के ऑटो टैक्सी यूनियन के पहल की भी सराहना की। प्रधानमंत्री ने लिखा कि इस पहल से कोरोना महामारी के खिलाफ देशवासियों की लड़ाई को एक नया बल मिलेगा। चौदह घंटे के जनता कर्फ्यू के मद्देनजर रेलवे, विमानन सेवाओं और राज्य सरकारों ने कई तरह के कदम उठाए हैं। आज आधी रात से रविवार रात 10 बजे तक पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन रद्द रहेगा। रेलवे बोर्ड की ओर से जारी आदेश के मुताबिक करीब 2400 ट्रेनें रद्द की गई हैं। हालाँकि जनता कर्फ्यू के दौरान जो पैसेंजर ट्रेनें सुबह सात बजे से परिचालन में रहेंगी, उन्हें गंतव्य तक पहुँचा दिया जाएगा और जिन ट्रेनों में यात्रियों की संख्या बेहद कम होगी, उन्हें बीच में ही रोक दिया जाएगा। लंबी दूरी की मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों की परिचालन भी रविवार सुबह चार बजे से रात दस बजे के बीच बंद रहेगा। बोर्ड ने सभी रेलवे जोनों को निर्देश दिया है कि जो यात्री ट्रेनों में हों, उन्हें यात्रा में कोई परेशानी न उठानी पड़े। इस बीच आईआरसीटीसी ने फूड प्लाजा, रिफ्रेशमेंट रूम, जन आहार और रेल किचन्स को रविवार से अगले आदेश तक बंद रखने को कहा है। जनता कर्फ्यू के दौरान कई शहरों में मेट्रो भी बंद रहेगी। इस बारे में यात्रियों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी गई है। दिल्ली, नोएडा, चेन्नई में मेट्रो सेवाएँ बाधित रहेंगी। वहीं जनता कर्फ्यू के मद्देनजर विमानन कंपनी इंडिगो और गो एयर ने भी करीब 1000 उड़ानें रद्द करने का फैसला किया है। इंडिगो ने महज 40 फीसदी उड़ानें संचालित करने की ही बात कही है। हालाँकि घरेलू उड़ानों का संचालन जारी रहेगा। बात गो एयर की करें तो रविवार को गो एयर की सभी घरेलू उड़ानें रद्द रहेंगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए सोशल साइट्स और लोगों का धन्यवाद दिया है। गूगल की तारीफ करते हुए प्रधानमंत्री ने लिखा कि गूगल कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए जागरूकता फैलाने की पूरी कोशिश कर रहा है। आज के समय में तकनीक और इंटरनेट का इस्तेमाल एक स्वस्थ ग्रह के लिए आवश्यक है। उनका ये प्रयास इस लड़ाई को और मजबूत करेगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि व्हाट्सएप और माई गव इंडिया द्वारा ये सुनिश्चित करने की कोशिश हो रही है कि आप कोरोना वायरस पर सटीक और सत्यापित जानकारी प्राप्त कर सकें। प्रधानमंत्री ने इसके साथ एक लिंक भी शेयर कर हाई भेजने का अनुरोध किया है। प्रधानमंत्री ने ट्विटर इंडिया के प्रयास की भी सराहना की। प्रधानमंत्री ने लिखा कि ट्विटर इंडिया ने इसके लिए एक समर्पित पेज लॉन्च किया है जो पूरे भारत के विभिन्न प्राधिकरणों के लोगों को आवश्यक वास्तविक अपडेट देता है। कोरोना वायरस के खतरे के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। ट्विटर संदेश में प्रधानमंत्री ने कहा कि ये समय घबराने का नहीं, बल्कि सतर्कता बरतने का है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए न सिर्फ घर के भीतर रहना जरूरी है, बल्कि आप जिस शहर कस्बे में हों वहीं रहें। प्रधानमंत्री ने कहा कि अनावश्यक यात्रा से ना तो आपको कोई मदद होगी और ना ही दूसरों की। अपने संदेश में प्रधानमंत्री ने कहा कि ऐसे वक्त में हमारी हर छोटी कोशिश बड़ा असर डालेगी। प्रधानमंत्री ने लोगों से अपील की है कि वो डॉक्टर्स और अधिकारियों की सलाह का पालन करें। उन्होंने कहा कि इस वक्त हम सबको डॉक्टर्स और अधिकारियों की सलाह माननी चाहिए। प्रधानमंत्री ने उन लोगों से भी निर्देशों का पालन करने की अपील की है जिन्होंने होम क्वारंटाइन में रहने को जो रह रहे हैं, और उन्होंने कहा कि निर्देशों का पालन आपके साथ-साथ आपके परिवार और मित्रों को भी बचाएगा। प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस का रोल अदा कर रहे लाखों सुरक्षा कर्मियों, वाहन के सदस्यों, साफ सफाई व्यवस्था से जुड़े कर्मचारियों का शुक्रिया अदा किया। प्रधानमंत्री ने इन लोगों को हीरो बताया है। उन्होंने कहा कि इनका योगदान आने वाले सालों तक याद रखा जाएगा। आईटी प्रोफेशनल्स पर गर्व जताते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि वो अन्य नागरिकों को निर्बाध सेवाएं प्रदान करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि कोविड 19 से लड़ाई में इनोवेटर्स और इंडस्ट्रियस प्रोफेशनल्स की बड़ी भूमिका है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फार्मा कंपनियों से दवाओं का उत्पादन बढ़ाने के लिए कहा है। प्रधानमंत्री ने दवा कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक बैठक की। इस बैठक में दवा कंपनियों ने प्रधानमंत्री को भरोसा दिलाया कि उनके पास दवाइयाँ बनाने के लिए पर्याप्त आपूर्ति मौजूद है और चिंता की कोई बात नहीं है। दवा कंपनियों ने भरोसा दिलाया कि मौजूदा स्थिति में वो सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करेंगे और सुनिश्चित करेंगे कि मांग और आपूर्ति का चक्र 24 घंटे बना रहे। कोरोना वायरस के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत सांस संबंधी गंभीर रोगों, दम फूलने, बुखार और कफ की शिकायत के साथ अस्पताल आने वाले सभी मरीजों की कोरोना वायरस संक्रमण के लिहाज से भी जाँच की जाएगी। परिषद के नए दिशा निर्देशों के मुताबिक कोरोना वायरस के पॉजिटिव पाए गए रोगियों के संपर्क में आए लोगों की भी पांचवें और चौदहवें दिन के बीच एक बार जाँच की जानी चाहिए। आईसीएमआर ने ये दिशा निर्देश कोरोना के संदिग्ध मामलों में सभी लोगों को विश्वसनीय जाँच सुविधा उपलब्ध कराने के लिए जारी किए हैं। वहीं आईसीएमआर के निदेशक ने आज राज्य सरकारों से कोरोना की स्थिति पर चर्चा की। कोरोना वायरस का टेस्ट करने के लिए देश भर में अब 111 लैब काम करने लगी हैं। निजी क्षेत्र के प्रयोगशालाओं को भी इससे जोड़ा जा रहा है। अलग-अलग जगहों पर बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर में अब तक 1600 भारतीयों समेत कुल 1700 लोगों को उपचार सेवाएँ दी गई हैं। देश में कोविड 19 के ज्यादातर मामले उन लोगों के सामने आए हैं जो विदेश या अन्य जगहों से संक्रमित होकर लौटे हैं। कई मरीज ऐसे भी हैं जो विदेश से लौटे लोगों के संपर्क में आए। देश में अब तक कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 280 के पार हो गई है।
आईसीएमआर ने हमारी टेस्टिंग स्ट्रैटेजी को भी जैसे जैसे समय सिचुएशन इवॉल्व हो रही है उसके हिसाब से हमारा रिएक्शन, हमारी एक्टिविटीज़ बढ़ती जा रही हैं, तो उन्होंने भी अपनी टेस्टिंग स्ट्रैटेजी को रिवाइज किया है, जिसके तहत अब एसिम्टोमेटिक डायरेक्ट और हाई रिस्क कॉन्टैक्ट्स जो कंफर्म केस के अगर होते हैं तो उनको भी हम पाँचवें से चौदहवें दिन के अंदर हम टेस्ट करेंगे, ताकि हम और ढंग से उसको एक पकड़बंदी के रूप में हम उसको समझ पाएँ और उस पेशेंट को भी हम सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें। इसके तहत ही एक बहुत बड़ा विषय हर बार आता रहा है कि हमें अपनी लैब बढ़ानी है, तो आज ही सारी स्टेट्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस करते हुए जो डायरेक्टर जनरल हैं आईसीएमआर के, उन्होंने स्टेट्स से डिस्कस किया, जो जो स्टेट्स की और लैब भी हमारी सामने आई हैं उनको कंसिडरेशन में लेते हुए आज से 111 लैब देश में, जो कि पूरे देश में चारों तरफ फैली हुई 111 लैब जो हैं वो फंक्शनल हो गई हैं।
कोरोना से बचाव के लिए कई राज्यों ने भी बड़े कदम उठाए हैं। जनता कर्फ्यू को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार ने कदम उठाया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश में सभी मेट्रो स्टेशन रविवार को सुबह छह बजे से रात दस बजे तक बंद रखने का फैसला किया है। वहीं उत्तर प्रदेश बस सेवाएँ और सिटी बस सेवाएँ भी बंद रहेंगी। यूपी सरकार ने भीड़-भाड़ वाले सभी जगहों को बंद करने का निर्देश दिया है। सरकार ने shopping malls, restaurant, cinema hall और जिम आदि जगहों को बंद रखने का आदेश दे दिया है। सरकार ने कोरोना वायरस की वजह से दिहाड़ी मजदूरों, ठेला लगाने वालों को हो रहे नुकसान की भरपाई के लिए उन्हें डीबीटी के माध्यम से एक हजार रुपए देने का फैसला लिया है।
भीड़ भाड़ वाले स्थानों में जाने से बचने के लिए भी आम जन का आह्वान किया गया। तो स्वाभाविक रूप से इससे दिन प्रतिदिन कमाने वाले लोगों की आजीविका पर भी असर पड़ेगा। प्रदेश के अंदर श्रम विभाग के द्वारा बीस लाख सैंतीस हजार जो निर्माण श्रमिक पंजीकृत हैं, इन सभी श्रमिकों को हम लोगों ने तय किया है कि तात्कालिक रूप से भरण पोषण भत्ता के रूप में एक हजार रुपये डीबीटी के माध्यम से हम इनके अकाउंट में देने की सहमति प्रदेश सरकार ने दी है, जो पैसा हम लेबर सेस से उन्हें उपलब्ध करवाएँगे।
कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा महाराष्ट्र प्रभावित है। यहाँ अब तक कुल बावन मामले सामने आए हैं। इसके बाद सरकार ने चार शहरों मुंबई, एमएमआर क्षेत्र, पुणे, पिंपरी चिंचवाड़ और नागपुर में सभी दफ्तर, अहम प्रतिष्ठान और बाजार को 31 मार्च तक के लिए बंद रखने का निर्देश दिया है। आवश्यक सेवाओं को इससे अलग रखा गया है। मुंबई लोकल, अस्पताल, पुलिस थाने और बैंक खुले रहेंगे। मेडिकल सेवाएँ भी निर्बाध रूप से मुहैया कराई जाएँगी। वहीं दिल्ली में कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए सभी मॉल 31 मार्च तक बंद रहेंगे, लेकिन किराना और दवाइयों की दुकानों को इसमें छूट दे दी गई है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बताया कि सभी गैर ज़रूरी सार्वजनिक कामकाज भी बंद रहेंगे। दिल्ली सरकार ने मुफ्त राशन स्कीम के तहत आने वाले लोगों को अब साढ़े सात किलो राशन देने का फैसला किया है, यानी हर शख्स को ढाई किलो ज़्यादा मिलेगा राशन। बेघर लोगों के लिए खाने का इंतजाम के साथ ही विकलांग और बुजुर्गों की पेंशन दोगुना करने की बात भी सरकार ने कही है।
उधर गुजरात में कोरोना वायरस के सात पॉजिटिव मामले मिलने के बाद मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने समीक्षा बैठक की। मुख्यमंत्री ने सभी राशन कार्ड धारकों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जरिए एक महीने का राशन पहले से ही देने का फैसला किया है। उन्होंने एक माह की मासिक सहायता पेंशन भी पहले देने का आश्वासन दिया है। कोरोना वायरस की स्थिति के चलते भारतीय रेलवे ने भी अपने यात्रियों को राहत दी है। रेलवे स्टेशन और आरक्षण खिड़कियों पर भीड़ कम करने के लिए रेलवे ने टिकट रिफंड सिस्टम में बदलाव किए हैं। संशोधित नियमों के मुताबिक अगर 21 मार्च से 15 अप्रैल 2020 के बीच ट्रेन रद्द होती है तो यात्रा की तारीख से 45 दिनों के भीतर टिकट जमा कर काउंटर से रिफंड लिया जा सकता है, जबकि पहले ये नियम तीन घंटों के लिए ही था। अगर ट्रेन रद्द नहीं हो और यात्री यात्रा नहीं करना चाहें तो टिकट डिपॉजिट रिसीप्ट फाइनल करने, फाइल करने के लिए यात्रा की तारीख से 30 दिनों का समय दिया जाएगा। पहले ये नियम केवल तीन दिनों के लिए था। वहीं टीडीआर फाइल करने के 60 दिनों के अंदर यात्री को उसकी रकम का भुगतान कर दिया जाएगा। इसके अलावा अगर कोई यात्री एक 139 नंबर की मदद से अपना टिकट रद्द कराता है तो वो यात्रा के दिन से 30 दिनों के अंदर टिकट काउंटर से रिफंड प्राप्त कर सकता है। रेलवे ने यात्रियों से अपील की है कि कोरोना वायरस आपदा को देखते हुए अत्यंत आवश्यक न होने पर रेलवे स्टेशन पर आने से बचें। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मरने वालों का आंकड़ा 11,000 के पार पहुँच गया है। वहीं कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या ढाई लाख के करीब पहुँच गई है। यूरोप में मरने वालों का आंकड़ा 6000 के पार पहुँच चुका है। और इस बीच इटली में फंसे भारतीयों को स्वदेश लाने के लिए एयर इंडिया का एक विशेष विमान गया है। इटली में कोरोना वायरस से मरने वालों की संख्या 4000 के पार चली गई है। इस देश में इस रोग से प्रतिदिन की मृत्यु दर उससे भी ज्यादा हो गई है। इटली में महज पिछले तीन दिनों में कोविड 19 से 1500 से ज्यादा मौतें हुई हैं। इटली में इस बीमारी से अब तक 4032 लोगों की जान जा चुकी है। वहीं ब्रिटेन ने कोरोना वायरस के खतरे से निपटने के लिए सामाजिक मेलजोल कम करने की दिशा में कदम उठाए हैं। यहाँ cafe, pubs, bar, restaurant, night clubs और थिएटर, सिनेमा, जिम और खाने पीने की जगहों को आज रात से बंद करने का ऐलान कर दिया गया है। यहाँ पर मरने वालों का आंकड़ा 177 पहुँच गया है।
यानी कि ब्रिटेन में आज रात से ही लॉकडाउन का ऐलान है। वहीं चीन की बात करते हैं, चीन में लगातार तीसरे दिन कोरोना वायरस का कोई नया स्थानीय मामला सामने नहीं आया है, लेकिन इस विषाणु के संक्रमण से सात और लोगों की मौत होने से मृतकों की संख्या बढ़कर 3255 हो गई है। कोरोना वायरस से बढ़ते खतरे से निपटने के लिए अमेरिका ने भी कदम उठा लिए हैं। अमेरिका ने कई दशकों के सबसे बड़े स्वास्थ्य संकट से लड़ने के लिए अपने आपात और राहत कदमों को शुक्रवार को और तेज कर दिया। तेजी से फैल रही इस वैश्विक बीमारी के चलते शुक्रवार शाम तक अमेरिका के कुल 230 लोगों की जान चली गई। वहीं संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 18,000 तक पहुँच गई है। वहीं ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों का आंकड़ा 1555 तक जा पहुँचा है। ईरान के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता ने ट्वीट करते हुए कहा कि देश में कोरोना काबू में नहीं है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में नौ अहम फैसले लिए गए हैं। इसमें देश को इलेक्ट्रॉनिक, फार्मा और मेडिकल डिवाइस का प्रोडक्शन हब बनाने के लिए फैसले लिए गए। इसमें आने वाले सालों में 20 लाख करोड़ का निवेश इस सेक्टर में किया जाएगा। 225 तक 20 लाख नौकरियाँ पैदा करने का लक्ष्य भी सरकार ने रखा है। सरकार ने देश में बड़े पैमाने पर इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण के लिए उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक कंपनियों को चार से छह फीसदी प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव्स देने का भी ऐलान सरकार ने किया है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के कंपोनेंट बनाने पर भी सरकार जोर देगी। प्रस्तावित योजना की कुल लागत लगभग चालीस हजार नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए है। इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने बताया कि बीते सालों में भारत का इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस उत्पादन 25 फीसदी बढ़ा है। इसमें मोबाइल बनाने के मामले में सबसे ज्यादा काम हुआ है।
हमने कोशिश की है कि हम नए योजनाओं को लेकर के आएँगे कि भारत के mobile manufacturing, electronic manufacturing, component manufacturing, इन तीनों को और आगे बढ़ाएँगे। इसके लिए जैसा प्रकाश जी ने बताया, हम लोगों ने तीन निर्णय किए हैं कि बड़ी कंपनी आके जमीन लेगी तो जमीन लेगी तो उस पर इंसेंटिव देंगे, उनके साथ जो कंपनियाँ आएँगी उनको हम मैन्युफैक्चरिंग इंसेंटिव देंगे, और जो बड़ी कंपनी आकर के पैसा पर लगाएगी तो प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव भी देंगे उनको पीएलआई में 40,000 करोड़ का। इन तीनों स्कीम के माध्यम से हमारी अपेक्षा है कि 2025 तक 10 लाख करोड़ रुपए का मैन्युफैक्चरिंग होगा और लगभग 20 लाख लोगों को प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष नौकरी मिलेगी। दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियों को हम आग्रह करते हैं वो हिंदुस्तान आए, भारत में पूंजी निवेश करे और जितना वो निवेश करेंगे, अपने प्रोडक्ट का इंक्रीमेंटल सेल करेंगे, तो 4 से 6% हम उनको इस पर इंसेंटिव देंगे।
मध्य प्रदेश में कांग्रेस के 21 पूर्व विधायक आज बीजेपी में शामिल हो गए। कांग्रेस के पूर्व विधायक शनिवार को चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली पहुँचे और यहाँ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया, नरेंद्र सिंह तोमर और विनय सहस्रबुद्धे से मुलाकात की। इसके बाद बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इन सभी को अपने आवास पर पार्टी की सदस्यता दिलाई। 22 विधायकों के इस्तीफे के बाद मध्य प्रदेश में 15 महीने पुरानी कमलनाथ सरकार अल्पमत में आ गई थी और शुक्रवार को कमलनाथ ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप जुड़े रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।